नमस्कार दोस्तों, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग इस वीडियो में जो है बिहार पुलिस का जो प्रैक्टिस सेट नंबर दस को डिस्कस करेंगे। हमें उम्मीद है कि आपको यह सेट पसंद आएगा। तो चलिए दोस्तों, समय को देर न करते हुए आज के हम सेशन को शुरू करते हैं। अगर आप इससे पहले का वीडियो नहीं देखे तो आप हमारे चैनल पर जाकर उसे जरूर देख लीजिएगा। हमारा हमारा पहला प्रश्न दिया गया है कि भारतीय संविधान के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यह कई संविधानों का मिश्रण है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत के संविधान में भाईचारे की भावना किस देश से प्रेरित है? तो सही उत्तर हो जाएगा भाईचारे की भावना जो है यह फ्रांस की क्रांति से लिया गया। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद मानव के यातायात एवं बलात् श्रम की रोकथाम से संबंधित है? तो सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, अनुच्छेद तेईस जो है यह मानव के यातायात एवं बलात् श्रम के रोकथाम से संबंधित है। ऑप्शन नंबर चार इसका सही उत्तर है। भारतीय संविधान की किस धारा के अंतर्गत राज्यों के अंतर्राष्ट्रीय अशांति एवं सुरक्षा संबंधी दायित्व का उल्लेख किया गया है? तो यह उल्लेख किया गया है राज्य के नीति निर्देशक तत्व यानी कि डीपीएसपी में। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। भारत में उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित किसी भी विवाद का निर्णय कौन लेता है? तो भारत में उपराष्ट्रपति के चुनाव से संबंधित किसी भी विवाद का निर्णय जो है यह कौन लेता है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो पाँच का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, उच्चतम न्यायालय लेता है। ऑप्शन नंबर ए। मंत्रिपरिषद सामूहिक रूप से किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो मंत्रिपरिषद सामूहिक सामूहिक रूप से जो है यह किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो यह लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र क्या होता है? तो सुप्रीम कोर्ट के न्यायाधीशों की सेवानिवृत्ति की उम्र देखा जाए दोस्तों तो पैंसठ साल होता है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा पैंसठ साल। भारत की राष्ट्रीय विकास परिषद कब स्थापित हुई है? तो भारत के राष्ट्रीय विकास परिषद की स्थापना कब किया गया था? तो यह किया गया था उन्नीस सौ बावन में। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। भारतीय संविधान के अनुच्छेद कितना में जो है हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा घोषित किया गया है? तो यह हो जाएगा आपका सही उत्तर ऑप्शन नंबर जो है नौ का बी हो जाएगा। तीन सौ तैंतालीस अनुच्छेद में जो है यह हिंदी को संघ की आधिकारिक भाषा घोषित किया गया। ऑप्शन नंबर बीस का सही उत्तर है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए सरकारी नौकरियों और उच्च शिक्षा में दस परसेंट आरक्षण लागू करने वाला पहला राज्य कौन था? तो यह दस परसेंट आरक्षण लागू करने वाला पहला राज्य कौन था? तो यह था आपका गुजरात। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। सूर्य और चार सूर्य और इसके चारों ओर चक्कर लगाने वाले खगोलीय पिंडों को क्या कहा जाता है? तो इस खगोलीय पिंडों को जो है सौर मंडल कहते हैं। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चंद्रमा को अपनी धुरी पर एक चक्कर पूरा करने में कितने दिन लगते हैं? तो सही उत्तर जगह सत्ताईस पॉइंट थ्री पृथ्वी दिवस लगता है। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अरब सागर भारत में स्थित है किस ओर? तो यह जो है अरब सागर भारत के जो है पश्चिम में स्थित है। कहाँ पे? पश्चिम में। अब पूर्व में क्या है? तो बंगाल की खाड़ी। दक्षिण में क्या है? तो हिंद महासागर। ये भी ध्यान रखिएगा।
निम्नलिखित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है? तो सभी लोग जानते हैं कि विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा जो है ये भारत का गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार। विश्व का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक देश कौन है? तो कॉफ़ी उत्पादक देश में जो है ये सही उत्तर देगा ऑप्शन नंबर चार, ये ब्राजील जो है ये विश्व का सबसे बड़ा कॉफ़ी उत्पादक देश है ब्राजील। कोलेरू झील कहाँ स्थित है? तो कोलेरू झील जो है यह आंध्र प्रदेश में स्थित है। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। झेलम, चिनाब और रावी का उपनदी कौन है? तो झेलम, चिनाब और रावी जो है किसका उपनदी है? तो सही उत्तर क्या जाएगा? तो सत्रह का ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा, ये सिंधु की उपनदी है। सभी जो है सिंधु नदी में जाकर मिल जाती है। असम में सबसे पहला तेल कुआं कहाँ खोजा गया था? तो असम में सबसे पहला तेल का कुआं जो है कहाँ खोजा गया था? तो डिगबोई में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। भोटिया भारत के किस राज्य से संबंधित अनुसूचित जनजातियों में से एक है? तो उन्नीस का हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है ए हो जाएगा, उत्तराखंड में है। भोटिया भारत के किस राज्य से संबंधित अनुसूचित जनजातियों में से एक है? तो उत्तराखंड का। निम्न में से किस वेद में संगीत से संबंधित ज्ञान संग्रहित है? तो ज्ञान संग्रहित संगीत है तो सही उत्तर क्या जाएगा बीस का, तो स से संगीत और स से सामवेद याद रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी। तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण करने के लिए सिकंदर ने सबसे पहले निम्नलिखित में से किस नदी को पार किया था? तो सबसे पहले जो पार किया था तो झेलम नदी, सॉरी यह जो सिंधु नदी को पार किया था, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सबसे पहले तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में भारत पर आक्रमण करने के लिए सिकंदर ने सबसे पहले किस नदी को पार किया था? तो सिंधु नदी को, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। बृहदेश्वर मंदिर भारत के किस राज्य में स्थित है? तो बृहदेश्वर मंदिर जो है भारत के जो है यह तमिलनाडु में स्थित है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, तमिलनाडु में। कांचीपुरम में कैलाश मंदिर, कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ था? तो कांचीपुरम में कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण जो है किसके शासनकाल में किया गया था? तो यह किया गया था पल्लवों के शासनकाल में, ऑप्शन नंबर सी। बताना है कि खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? तो खिलजी वंश का प्रथम शासक कौन था? तो सही उत्तर किया जाएगा तो ऑप्शन नंबर चौबीस का चार हो जाएगा, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। बाबर का वास्तविक नाम क्या था? तो बाबर का वास्तविक नाम देखा जाए तो जहीरुद्दीन हो जाएगा, जहीरुद्दीन, ऑप्शन नंबर चार। मुसम्मन बुर्ज भारत के किस किले में स्थित है? तो यह जो है भारत के जो है आगरा का लाल किला में स्थित है, मुसम्मन बुर्ज हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो है ये इसका सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न दिया गया है कि श्री गुरु नानक देव जी का जन्म राय भोई की तलवंडी और वर्तमान में नानकाना साहिब में कब हुआ था? तो चौदह सौ उनहत्तर में हुआ था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, जो सिख धर्म के संस्थापक थे। बॉम्बे डेक्कन में पहली राजस्व बंदोबस्त का संचालन किस वर्ष हुआ था? तो बॉम्बे डेक्कन में पहली राजस्व बंदोबस्ती का संचालन कब हुआ था? तो यह हुआ था अठारह सौ बीस में, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष कौन थी? तो महिला अध्यक्ष कहेगा तो एनी बेसेंट थी, लेकिन एनी बेसेंट ये भारत की नहीं थी, ये आयरलैंड की महिला थी। लेकिन अगर भारत की पहली महिला कहेगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला तो सरोजिनी नायडू हो जाएगी। क्या हो जाएगा? Option number B Sarojini Naidu हो जाएगा, क्योंकि जो है ये भारतीय थी जबकि एनी बेसेंट थी, यह 1917 में अध्यक्षता किया था, और जबकि सरोजिनी नायडू जो है यह उन्नीस सौ जो है पच्चीस में इसकी अध्यक्षता किए थे। और एक और महिला थी नलिनी सेन, उन्होंने 1933 में अध्यक्षता किया था कांग्रेस के। तीन जो है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की महिलाएं जो थी ये अध्यक्षता किए थे। पहला जो है एनी बेसेंट जो भारतीय नहीं बल्कि आयरलैंड के है जो 1917 में, और दूसरा जो है ये भारतीय सरोजिनी नायडू है जो 1925 में, और तीसरा नलिनी सेन है जो 1933 में किए थे। तो यहाँ पे पूछा गया पहली भारतीय महिला, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। उन्नीस सौ उन्नीस में सॉरी उन्नीस सौ नौ में भारत सरकार के गठन के संबंध में ब्रिटिश सरकार ने इनमें से कौन सा प्रस्ताव दिया था? तो यह प्रस्ताव दिया था मार्ले मिंटो सुधार, ऑप्शन नंबर सी। ऑपरेशन विजय निम्नलिखित में से किस युद्ध से संबंधित है? तो यह जो हो जाएगा ऑपरेशन विजय जो है कारगिल युद्ध से संबंधित है जो उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था, ऑप्शन नंबर चार। निम्नलिखित में से कौन सा विभाग भारत के जीडीपी की गणना करता है? तो जीडीपी की गणना कौन करता है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर बत्तीस का सी हो जाएगा, केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय करता है। भारत में पहला बैंक कौन सा था? तो भारत में पहला बैंक जो है यह बैंक ऑफ हिंदुस्तान था, ऑप्शन नंबर चार। एफडीआई का अर्थ क्या होता है? तो एफडीआई का अर्थ जो होता है प्रत्यक्ष विदेशी निवेश। दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत का दूसरा सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर कौन है? तो दूसरा में देखा जाए तो सही उत्तर होगा दिल्ली, ऑप्शन नंबर चार। समग्र शिक्षा स्कूली शिक्षा के लिए एक योजना है, तो यह किसकी योजना है? तो प्री नर्सरी से ट्वेल्थ तक के लिए, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। अकुशल श्रमिकों के प्रवास का निम्नलिखित में से क्या कारण है? तो इसका कारण होता है निर्धनता। निर्धनता जो है या कुशल श्रमिकों के प्रवास का निम्नलिखित में से कारण है, तो निर्धनता हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। किस राज्य सरकार ने पक्के पग्गा हॉर्नबिल उत्सव को राज्य उत्सव घोषित किया है? तो यह घोषित किया है अरुणाचल प्रदेश ने, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। धालो का एक धालो जो है यह कहाँ का लोकप्रिय धार्मिक नृत्य है? तो यह जो है गोवा का जो है ये लोक धार्मिक नृत्य है धालो, option number B. Hind Swaraj नामक पुस्तक किसके द्वारा लिखा गया था? तो ये महात्मा गांधी की पुस्तक है हिंद स्वराज, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन नंबर सी। हिंदी दिवस हर साल कब मनाया जाता है? तो हिंदी दिवस ये जो हर साल जो है कब मनाते हैं? तो चौदह सितंबर को जो है हिंदी दिवस मनाया जाता है। दो अक्टूबर को महात्मा गांधी दिवस, ये ध्यान रखिएगा। और पाँच जून को जो है क्या मनाते हैं? तो विश्व पर्यावरण दिवस मनाते हैं पाँच जून को, ये ध्यान रखिएगा।
और पाँच सितंबर को जो है शिक्षक दिवस मनाते हैं। भारत का सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार कौन सा है? तो सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कार देखा जाए तो ऑप्शन के अनुसार किया जाएगा बयालीस का जो है ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ज्ञानपीठ पुरस्कार हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन आसियान के संस्थापक देशों में से एक है? तो तैंतालीस का क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, मलेशिया जो है यह आसियान के संस्थापक देशों में से एक है। अंतरिक्ष में जाने वाला सर्वप्रथम कुत्ते का नाम क्या था? तो लाइका था, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। लेडी रतन टाटा ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो लेडी रतन टाटा जो है ट्रॉफी जो है यह किस खेल से संबंधित है? तो हॉकी हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। निम्नलिखित में से कौन सा एक इनपुट डिवाइस है? तो छियालीस का क्या हो जाएगा? तो ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा, स्कैनर। नेक्स्ट प्रश्न दिया गया है कि A S C I I का पूर्ण रूप क्या होता है? तो सही सही उत्तर देगा American standard for American standard core for information interchange हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए। मोबाइल के जरिए धनराशि के अंतरण को क्या कहते हैं? तो अड़तालीस का क्या हो जाएगा option number C I M P S, option number B sorry option number C हो जाएगा I am P S जो है ये मोबाइल के जरिए धनराशि को अंतरण को कहते हैं। कंप्यूटर शब्दावली में एच टी एम एल का असंक्षिप्त रूप क्या है? तो असंक्षिप्त रूप देखा जाए तो हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज हो जाएगा। निम्नलिखित में से क्या एक पास्कल के बराबर होता है? तो एक पास्कल के बराबर कितना होता है? तो बी हो जाएगा एक न्यूटन प्रति वर्ग मीटर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। सापेक्षिक आर्द्रता को किसकी सहायता से मापा जाता है? तो सापेक्षिक आर्द्रता को जो है यह हाइग्रोमीटर की सहायता से मापते हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जल विद्युत उत्पादन के लिए मुख्य रूप से निम्नलिखित में से कौन सा वैज्ञानिक सिद्धांत जिम्मेदार होता है? तो सही उत्तर जगह गुरुत्वीय स्थिति ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण, ऑप्शन नंबर चार। तापमान का वह पाठ्यांक क्या है जहां फारेनहाइट तथा सेल्सियस दोनों पैमाने पर होते हैं? तो माइनस चालीस डिग्री पर जो होता है ये फारेनहाइट और सेल्सियस पैमाना जो है ये दोनों बराबर होता है, तो ऑप्शन नंबर क्या जाएगा बी हो जाएगा। सूर्योदय और सूर्यास्त के समय सूर्य का रंग लाल क्यों दिखाई देता है? तो इसका कारण होता है लाल को छोड़कर अन्य अन्य सभी रंग प्रकीर्णित हो जाते हैं, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि जल चक्र में हिम और बर्फ सीधे वाष्प में परिवर्तित हो जाते हैं, इस प्रक्रिया को कहा कहा जाता है? तो जल चक्र में हिम और बर्फ सीधे वाष्प में परिवर्तित हो जाते हैं, इस प्रक्रिया को जो क्या कहते हैं? तो ऊर्ध्वपातन कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। जब लोहे में जंग लग जाता है दोस्तों, क्या? तो जब लोहे में जंग लग जाता है तो उसका वजन क्या होगा? तो बढ़ जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। सल्फूरी सॉरी समुद्री जल निम्नलिखित में से किस रासायनिक तत्व का एक समृद्ध स्रोत है? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा संतावन का ऑप्शन नंबर सी, यह ब्रोमीन का जो है ये समृद्ध स्रोत हो जाएगा।
खाना बनाने के लिए प्रयुक्त बायोगैस किसका मिश्रण होता है? तो बायोगैस जो होता है खाना बनाने वाले में ये किसका मिश्रण होता है? तो ब्यूटेन और प्रोपेन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ब्यूटेन और प्रोपेन का होता है मिश्रण। खाना बनाने के लिए प्रयुक्त बायोगैस, सॉरी दोस्तों यहाँ पे बायोगैस पूछा गया है तो यहाँ पे हो जाएगा मीथेन एवं कार्बन डाइऑक्साइड हो जाएगा। यहाँ पे बायोगैस पूछा गया, ध्यान रखिएगा बायोगैस। आर्द्र नम एवं आर्द्र एवं नम वातावरण में उत्पन्न होने वाले काई काई जैसे प्राचीन पौधों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? तो इसे जो है कहा जाता है ऑप्शन नंबर बी ब्रायोलॉजी कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी। डेंड्रोलॉजी में झाड़ियों का अध्ययन करते हुए ध्यान रखिएगा। लार में कौन सा एंजाइम होता है, मौजूद होता है? तो लार में जो पाया जाने वाला एंजाइम होता है वह एमाइलेज होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा एमाइलेज। प्राकृतिक चयन तंत्र को वर्णित करने की पद्धति, प्राकृतिक चयन को चयन तंत्र को वर्णित करने की पद्धति के रूप में योग्यतम की उत्तरजीविता वाक्यांश निम्नलिखित में से किसका कथन है? तो यह कथन था हर्बर्ट स्पेंसर का, ऑप्शन नंबर बी। मानव शरीर में निम्न में से कौन से प्रकार के शिराएं पेशीय ऊतक के भीतर स्थित होती है और पास में संगत धमनी होती है? तो सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर चार, गहरी शिराएं में, ऑप्शन नंबर चार। नेफ्रॉन निम्न में से किसकी सूक्ष्मतम संरचनात्मक और कार्यात्मक इकाई है? तो नेफ्रॉन जो है यह किसका जो है, तो यह किडनी हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। यह किडनी की जो है इकाई होता है, कार्यात्मक इकाई है नेफ्रॉन। निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत की सबसे बड़ी खारी आर्द्र भूमि सांभर झील स्थित है? तो सांभर झील यह राजस्थान में स्थित है, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। विश्व स्वास्थ्य दिवस 2023 का मुख्य विषय क्या था? तो पैंसठ का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सभी के लिए स्वास्थ्य जो है ये इसका थीम था, ऑप्शन नंबर ए। वर्ष 2023 में अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी दिवस की थीम क्या थी? तो पृथ्वी दिवस की थीम देखा जाए तो क्या था? तो सही उत्तर क्या हो जाएगा छियासठ का ऑप्शन नंबर सी, हमारे ग्रह में निवेश करना, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व क्षय रोग दिवस जो है यह 24 मार्च को मनाते हैं, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। विश्व जल दिवस 2023 का थीम क्या था? तो विश्व जल दिवस 2023 का थीम देखा जाए तो सही उत्तर देगा जल और स्वच्छता संकट समाधान से तेजी से परिवर्तन लाना, ऑप्शन नंबर बी। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 2023 कब मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 2023 जो है यह 21 मार्च 2023 को मनाया गया, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2023 कब मनाया गया? तो 8 मार्च 2023 को जो है अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया गया। यहाँ से रीजनिंग का प्रश्न है तो 71 का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। 72 का यहाँ पे सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो कोशिका ऊतक अंग से क्या बनता है? तो अंग से जो है बहत्तर का हो जाएगा, तो 20 शरीर बन जाएगा। और जो यहाँ पे जो है ये सही उत्तर होगा तिहत्तर का ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा।
सेवेंटी फोर हो जाएगा। तो सेवेंटी फोर का यहाँ पर संगत चुनना है, तो सेवेंटी फोर का ऑप्शन नंबर इसका भी बी हो जाएगा, जी ई बी। और जो है यहाँ पे सेवेंटी फाइव दिया गया है, ये सीरीज का प्रश्न है, तो सेवेंटी फाइव का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, अल्फ़ाबेट से है। और जो है सेवेंटी सिक्स देखते हैं, सेवेंटी सिक्स का जो है आंसर क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। सेवेंटी सेवेंटी सेवन का देखते हैं, इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो सेवेंटी सेवन का ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा। सेवेंटी एट देखते हैं दोस्तों, तो सेवेंटी एट यहाँ चतुर्थ अनुपाती निकालना है, तो सेवेंटी एट का हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है सी हो जाएगा, तीन सौ चार हो जाएगा। सेवेंटी नाइन इसका सही उत्तर हो जाएगा, सेवेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, सोलह बरस। एट्टी दिया गया, ये पाई चार्ट से प्रश्न दिया गया, देख लीजिएगा पाई चार्ट से को बढ़िया से। और इसका जो देखते हैं आंसर क्या हो जाएगा, तो सेवन एट नहीं एट्टी का हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो है बी हो जाएगा, साठ परसेंट। यहाँ से इंग्लिश का प्रश्न देखते हैं, यहाँ पे बताना है कि इसका सही उत्तर क्या जाएगा, तो एट्टी वन का हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। एट्टी टू दिया गया है कि सिनोनिम बताना है इसको, तो सिनोनिम क्या हो जाएगा एट्टी टू का, तो ऑप्शन नंबर जो है सी हो जाएगा, अटेम्प्ट हो जाएगा। और जो है एट्टी थ्री है, यहाँ पे एट्टी थ्री जो बताना है कि यहाँ पे गलत बताना है कि are the quit the इजर का बात यहाँ पे क्या लाएगा, तो एट्टी थ्री का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, इजी क्वाइट इजी हो जाएगा, इससे हो जाएगा। और एट्टी फोर बताना है कि एंटोनिम बताना है यहाँ पे ब्लड का, बोल्ड का, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एट्टी फोर का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। एट्टी फाइव दिया गया तो इसका सही उत्तर हो जाएगा एट्टी फाइव का ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। यहाँ पे एनोने एंटोनिम पूछा गया है तो इसका हो जाएगा एट्टी सिक्स का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। एट्टी सेवन दिया गया तो इसका जो है a fine state of the affairs दिया गया तो इसका क्या हो जाएगा, तो एट्टी सेवन का ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। एट्टी सेवन दिया गया इसको बताना है कि आउट द माइंड्स के यहाँ पे क्या होगा, तो एटी एट का हो जाएगा ऑप्शन नंबर जो सी हो जाएगा, out of the their minds हो जाएगा। और एट्टी नाइन देखते हैं दोस्तों, एट्टी नाइन यहाँ पे दिया गया है तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, तो एट्टी नाइन का ऑप्शन नंबर जो है ए हो जाएगा। नाइन्टी बताना है, नब्बे का यहाँ पे इनकरेक्टली वर्ड बताना है कि यहाँ पे गलत कौन दिया गया है, तो नब्बे का ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। यहाँ पे फिर नाइन्टी वन से देखते हैं दोस्तों, हिंदी का प्रश्न है कि निम्न से किस शब्द में तद्धित प्रत्यय लगा हुआ है, तो सही उत्तर क्या जाएगा, तो इक्यानवे का ऑप्शन नंबर बी कृपालु में लगा हुआ, ऑप्शन नंबर बी। बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय कौन सा हो जाएगा, तो बहाव शब्द में प्रयुक्त प्रत्यय, प्रत्यय जो होता है पीछे लगता है, तो बहाव में यहाँ पे क्या होगा, मूल शब्द यहाँ पे जो बह हो जाएगा, क्या बह, यहाँ पे मूल शब्द देखा जाए तो बह हो जाएगा, इसमें क्या लगाया गया तो आओ, तो इसलिए बन गया बहाव। मूल शब्द को अगर आप निकाल देते हैं और वहाँ पे जो बच जाता है वही जो है प्रत्यय बच जाता है, क्या प्रत्यय। अभीष्ट का संधि विच्छेद क्या होगा, तो अभीष्ट का सही संधि विच्छेद अभिजोड़ इष्ट हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी।
तैरने की इच्छा को क्या कहते हैं? तो तैरने की जो इच्छा होता है उसे क्या कहते हैं? तो तितित्सा कहते हैं, तितीर्षा, ये ध्यान रखिएगा। दिन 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 शब्द युग्म का सही अर्थ क्या होगा? तो पंचानवे का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दिन माने दिवस और एक इस प्रकार का दिन में गरीब होता है। निम्नलिखित में से कौन सा आदि व्याधि शब्द युग्म में आदि का अर्थ क्या है? तो 96 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मानसिक कष्ट हो जाएगा। दारू का अर्थ क्या होता है? तो 97 का ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा लकड़ी। दारू का अर्थ क्या होता है? लकड़ी। प्रमत्त स्वेच्छाचारी का अर्थ क्या होता है? तो प्रमत्त स्वेच्छाचारी का अर्थ देखा जाए तो उन्मत्त होता है। क्या? उन्मत्त। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा उन्मत्त। अंधे को दीपक दिखाना मुहावरे का सही अर्थ चुनिए। तो अंधे को दीपक दिखाना का अर्थ होता है ना समझ को उपदेश देना। निम्नलिखित में से कौन सा शब्द भ्रमर का पर्यायवाची नहीं है? तो भ्रमर का पर्यायवाची शब्द नहीं है तो द्विरद है, ये भ्रमर का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो ऑप्शन नंबर चार होगा द्विरद, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पे जो सेट नंबर टेन समाप्त होता है, हमें उम्मीद है कि आपको यह सेट पसंद आया होगा। अभी तक दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑन करना ना भूलें। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।